Jammu air force station जैसी महफूज जगह पर पांच मिनट के अंतराल पर हुए दो धमाकों ने सबको चौंका दिया है। सुरक्षा एजेंसियों पर सवाल उठने के साथ साथ इस हमले के पीछे कौन है, हमले को कैसे अंजाम दिया गया, इसको लेकर चर्चाएं और जांच शुरू हो गई है। हमले के बाद अंबाला, पठानकोट और अवंतीपुरा बेस को अलर्ट पर रखा गया है। nia मामले की जांच कर रही है। जम्मू कश्मीर के डीजीपी दिलबाग सिंह ने जम्मू में इंडियन एयरफोर्स स्टेशन में हुए धमाके को आतंकवादी हमला बताया है। उन्होंने इस बात की पुष्टि की है कि ड्रोन के जरिए आईईडी धमाका किया गया है। दिलबाग सिंह ने कहा कि ड्रोन को ही आईईडी बम के तौर पर इस्तेमाल किया गया है। घटनास्थल से इसके टुकड़े बरामद किए गए हैं। एक टीवी न्यूज चैनल से डीजीपी ने यह भी कहा कि हमले की साजिश सीमा पार से रची गई है और इसे अंजाम देने वाले सीमा के भीतर भी मौजूद हैं। पुलिस, आईएएफ और दूसरी एजेंसियां मामले की जांच कर रही हैं। अभी तक दो संदिग्धों को हिरासत में लिया गया है। वहीं रक्षा विशेषज्ञ इस घटना को लेकर काफी आक्रामक हैं। एक्सपर्ट्स मानते हैं कि इसे पाकिस्तान ने ड्रोन के जरिए अंजाम दिया है। साथ ही साथ उनका यह भी कहना है कि यह दुश्मन की तरफ से ललकारने जैसा है, जिसका सर्जिकल स्ट्राइक और बालाकोट एयर स्ट्राइक जैसा जवाब देना होगा। एक चर्चा के दौरान रक्षा विशेषज्ञ मेजर जनरल ए के सचाव ने कहा कि इसमें कोई शक नहीं है कि हमला पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आईएसआई ने करवाया है। वह बोले कि जांच इसकी होनी है कि उन्होंने पाकिस्तान से ही इसे भेजा या भारत में मौजूद उनसे जुड़े लोगों से इसको असेंबल करवाकर हमला किया गया। रक्षा विशेषज्ञ मेजर जनरल ए के सचाव ने इस तरफ भी इशारा किया कि ड्रोन हो सकता है चीन से खरीदे गए हों। वह बोले कि चीन सबसे ज्यादा और सस्ते ड्रोन बना रहा है। उन्होंने दावा किया कि पाकिस्तान ने हाल ही में तीस हजार ड्रोन लिए हैं। गौरतलब है कि भारत के सैन्य ठिकानों पर इस तरह ड्रोन अटैक का यह पहला मामला बताया जा रहा है।